All right, hello friends, welcome to AR SQUAD YouTube channel. मेरा नाम है Aayush Rathi और यार ये हमारा tricks and cheat codes का एक और नया एपिसोड है, एपिसोड नंबर 811, जिसके अंदर में मैं आपके सामने क्वेश्चंस लेने वाला हूँ थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर से केमिस्ट्री के अंदर में, और उसके अंदर हम लोग देखें किस तरह से लोग tukka tricks लगा सकते हैं। न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चंस एग्जाम के अंदर में आते हैं, न्यूमेरिकल टाइप के अंदर में किस तरीके से आपको गेस करना है, intelligent guessing करना है। JEE Main 2024 के लिए जो है सारे वीडियोस हमारे पास में जो है चल रहे हैं। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके AR SQUAD का हिस्सा बन जाओ। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। स्टूडेंट्स, JEE Main 2024 का एग्जाम सामने, और अगर आपका यहाँ पर स्कोर जो है 60, 70, 80, 90, 100 इस रेंज में अटक रहा है JEE Main के अंदर में, आपको अपने मार्क्स को बढ़ाना है, 98, 99 परसेंटाइल लाना है, 180, 190, 160 प्लस 200 मार्क्स तक अचीव करना है, तो आपको यार यहाँ पर टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप एनरोल करो हमारे Exclusive Tricks COURSE में, जो कि JEE Main 2024 के लिए एक स्पेशली डिजाइंड tricks COURSE है, स्ट्रक्चर्ड COURSE है। इसके अंदर में आप सारे ट्रिक्स सीखते हो, आप एप्लीकेशंस देखते हो, on spot exam time scenario में वो किस तरह से ट्रिक्स लगा के अपने नंबर को बूस्ट करने हैं, आपका माइंडसेट पूरा डेवलप होता है, सारे लॉजिकल एंड साइंटिफिक ट्रिक्स आप देखोगे, साइंटिफिक स्टडी टेक्निक्स आप देखोगे, जिससे कि कम टाइम में आप JEE Main 2024 के अंदर में बहुत ज्यादा अच्छा कर सकते हो, अपने स्कोर को जो बूस्ट कर सकते हो। इस COURSE से पास में हजारों स्टूडेंट्स ने अपने मार्क्स को इंक्रीज करके एनआईटीज में वो पहुंचे हैं। आप भी यार JEE Main 2024 के अगर एस्पिरेंट इस COURSE में एनरोल करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, जाकर के आप डिटेल्स चेकआउट करो। आपको मॉक टेस्ट वगैरह सारी चीजें भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है COURSE के साथ में। तो एक complete last moment exclusive tricks course है, जिससे कि आप जब अपने स्कोर को बूस्ट करोगे और JEE Main 2024 में अपने सिलेक्शन को जो है पक्का करोगे। All the very best. तो देखो यार, यहाँ पे मैंने आपके सामने क्वेश्चंस ले लिया है यार, आप देख सकते हो 2022 का एक क्वेश्चन, 2023 का एक क्वेश्चन और पीछे हमारे पास में 2023 के दो क्वेश्चन। ये हमारे पास में क्या है भैया, केमिस्ट्री के थर्मोडायनेमिक्स के चैप्टर से हमारे पास में क्वेश्चन है, जिसमें आप देख सकते हो पहले क्वेश्चन में आपको क्या बोल रहा है, नंबर ऑफ स्टेट वेरिएबल्स आपको पूछा इन चार में से। यहाँ पर आपको पूछ रहा है इंटेंसिव प्रॉपर्टीज कितने हैं इन सारे में से, ठीक है। यहाँ पर आपके पास में आप देख सकते हो रिएक्शन है, और आपको यहाँ पर जो है number of statements which are true with respect to, यहाँ पर हमारे गिब्स फ्री एनर्जी से रिलेटेड ग्राफ वगैरह दिया हुआ है, इसमें है। तो मैं आप लोगों को बेसिकली ये सिखाने वाला हूँ कि इस टाइप के न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चंस में आपको तुक्का किस तरीके से मारना है, किस तरीके से आपको intelligent guessing करना है, जिससे कि आपके आंसर सही होने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा हो। JEE Main में यार बहुत सारे ऐसे भी क्वेश्चंस आएंगे ना जो आपसे सॉल्व नहीं होता, आप लोग उनको क्या करते हो, छोड़ देते हो। लेकिन अगर आपको पता है कि हाँ यार इसका आंसर ये ये हो सकता है, आप क्लोज हो, तो उस केसेस में आपको तुक्का मारना चाहिए, क्योंकि सही होने के आपको 4 नंबर मिलते हैं, गलत होने के सिर्फ 1 नंबर आपके पास में जाते हैं। सिंगल करेक्ट में भी जैसे हम 4 में से कोई एक दो ऑप्शन एलिमिनेट करके तुक्का लगाते हैं ना, उसी तरीके से अगर न्यूमेरिकल टाइप में हमको पता है कि इन एक दो के अंदर में आंसर है, तो वहां पर हम लोग जो है तुक्का लगा सकते हैं। <clears throat> जैसे आप फर्स्ट क्वेश्चन को देखो, among the following the number of state variables is, state variables कितने होंगे। अब आप एक चीज सोचो कि इसका आंसर या तो 0 होगा, या तो 1 होगा, या तो 2 होगा, या तो 3 होगा, या तो 4 के चारों होंगे, है ना। इसमें से ही इसका आंसर होने का चांसेस है। ये तो मैथमेटिकली है, बट फील करके आप देखो 4 चीजें आपको दी हुई है, 4 में से आपके कितने हैं जो स्टेट वेरिएबल्स होंगे।
क्या चारों ही नहीं होंगे? इसके चांसेस बहुत कम है। क्या चार में से सिर्फ एक होगा? इसके भी चांसेस बहुत कम है। क्या चार में से चार होंगे? इसके भी चांसेस बहुत कम है। फील करो, कोई चीज़ आपको दिया हुआ है, चार चीज़ें दी हुई है, आपको चेक करना है इसमें से कौन कौन से स्टेट वेरिएबल्स है, तो चार में से दो या तीन होने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है। तो ऐसे केसेस में आपको तुक्का लगाना चाहिए चार में से दो या फिर तीन में, समझ रहे हो? बहुत हाई चांसेस है, मतलब 95% चांस है कि इन दो के बीच में आंसर होगा। चार में से सिर्फ एक को चांस बहुत कम है, क्योंकि कोई चीज़ आपको ढूंढने के लिए दी हुई है और वो चार में से सिर्फ एक 25% में है, वो चांस बहुत कम है। 50% टू 70%, 75% इस बीच में जो है चीज़ें आपकी हो सकती है। 100% चार के चार हो, इसके भी चांसेस बहुत कम होते हैं। तो हमेशा ऐसे क्वेश्चंस में आप जो है इस तरीके से एक अच्छा गेस मार सकते हो, आपका आंसर 2 और 3 के बीच में यहाँ पर है। आप कमेंट सेक्शन में गेस मारो, मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ इसका आंसर क्या है वीडियो के एंड में। सेकंड क्वेश्चन आप देखो, <clears throat> सेकंड क्वेश्चन में आप देखोगे total number of intensive properties पूछा हुआ है। अगर आपको पता है इंटेंसिव प्रॉपर्टीज क्या होता है, आप सॉल्व कर सकते हो, कर लो। नहीं कर पा रहे हो तो आपको क्या करना है, देखो आप क्या है, <coughs> 1 2 3 4 5 6 7, टोटल 7 चीजें दी हुई है आपको, ठीक है। अब 7 में भी आप क्या करोगे, 0 1 2 3 4 5 6 7, इसमें क्या हो सकता है? ये सारे पॉसिबिलिटीज है मैथमेटिकली, लेकिन फील करके आप देखो क्या सातों नहीं होंगे, चांसेस बहुत कम है। क्या सात में से सिर्फ एक ही होगा, चांसेस बहुत कम है। क्या सात में से सिर्फ दो ही होगा, चांसेस बहुत कम है। क्या सात में से तीन होगा, बिल्कुल हो सकता है। क्या सात में से चार होगा, बिल्कुल हो सकता है। क्या सात में से पांच होगा, बिल्कुल हो सकता है। सात में से छह होने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं और सात में से सात होने के चांसेस तो बहुत ही कम हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं आंसर आपका ये मिडिल रीजन में होता है ऐसे केसेस में। यहाँ पर भी देखो मिडिल और उससे थोड़ा सा ज्यादा, कहीं ना कहीं आपका आंसर जो है इस रीजन में होता है। अगर आपको कुछ फाइंड करने बोला है कि बताओ इन सब में से कितनों में वो चीजें हैं, तो ऐसे केसेस में 50% या उससे थोड़ा सा ज्यादा आंसर होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी यहाँ पर होती है। तो यहाँ पर भी आप तुक्का लगाओगे 3 4 5 में लगाओगे। तो एक्चुअली ये न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है, बट ये एक्चुअल में सिंगल करेक्ट टाइप का क्वेश्चन है, समझ रहे हो, क्योंकि हमको पता है इन दो तीन ऑप्शंस चार ऑप्शंस के अंदर ही आंसर होगा, तो ये सिंगल करेक्ट टाइप है। ऑल्दो ये न्यूमेरिकल में दिया बट इसको ट्रीट आपको सिंगल करेक्ट के जैसे ही करना है, राइट। और कई बार तो क्या होता है ना, जैसे यहाँ तो हम पूरा में गेस लगा रहे हैं, कई बार ऐसा होगा आपको चार में से कोई दो का पता होगा, कोई दो में आप कंफ्यूज होगे, तो आपको पता होगा कि ये दो तो है ही स्टेट वेरिएबल, बचे हुए दो में से मैं कंफ्यूज हूँ, तो उसमें आप एक फील कर सकते हो कि दो में से कोई एक या दोनों होंगे, क्या होंगे। यहाँ पर भी आप देखो सात है, तो सात में से कोई तीन चार तो आप चेक कर ही पाओगे ना, अगर आपको इसका मीनिंग पता है तो, ठीक है। हो सकता है आप दो तीन ना चेक कर पाओ, बट आपको इतना पता होगा इतना तो है ही, और एक आध बढ़ा के आप मार्क कर सकते हो। जैसे मान लो आपने तीन चेक कर लिया, ठीक है, और आपके पास में बचे हुए हैं चार। अब चार में से आपको फील आ जाएगा कि हाँ भाई चार में से हो सकता है दो हो या एक हो या दो हो, आप उस अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है फोर फाइव थ्री इस तरीके से आप मार्क कर सकते हो, ठीक है ना, अपने फील के अकॉर्डिंग कितने आपने चेक कर लिया। और आप जैसे मान लो आपने तीन भी जो निकाला, हो सकता है कि आपने चार में से तीन निकाला हो या फिर पांच में से तीन निकाला हो, तो आपके पास में बचे सिर्फ दो ही, ठीक है। आपने पांच चेक किया, पांच में से तीन निकल गया इंटेंसिव प्रॉपर्टी, अब बचे हुए दो ही है, दो में से आपको फील आएगा शायद एक हो या दोनों हो, जो भी आपको फील आए दोनों ही ना हो, उस अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जो है तुक्का मारोगे। जितने आप देख सकते हो देखोगे, बचे हुए में से आप तुक्का मारोगे। इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ लास्ट में कि आंसर क्या है, राइट। अब आप देखो इस क्वेश्चन को, आप देखो इस क्वेश्चन को अगर आप सॉल्व करना जानते हो बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा, नहीं करना जानते हो आप ऑप्शन से देखो सॉल्व करने का ट्राई करो। ऑप्शन से कैसे सॉल्व करने का ट्राई करेंगे, देखो ऑप्शन से मैं आपको बताता हूँ कैसे सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। X plus two Y by two ये आपको दिया हुआ है, तो पहले तो आप देख लो x क्या है। x हो जाएगा आपका two C O two gives two C O plus O two, ठीक है, और आपका ये हो गया x। आपका y क्या हो गया, y आपका हो गया, आ, y मेरा हो गया सी ओ टू, ठीक है, gives C plus O two, ये मेरा हो गया y। अब x प्लस टू वाई अगर मैं करता हूं, x प्लस टू वाई, ठीक है, और उसको मैं टू से डिवाइड करता हूं तो मेरे को क्या मिलेगा, x प्लस टू वाई अगर मैं करने जाऊंगा तो मेरे को मिलेगा two C O two plus ये हो जाएगा four C O two gives, फिर ये हो जाएगा two C O, two C O plus two C plus O three O two हो जाएगा, और इन सबको मैं टू से डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो ये मेरे को क्या मिल रहा है, ये मेरे को मिल रहा है टू सी ओ टू गिव्स, ये इस तरीके से कुछ मिल रहा है। तो ये आप देखो रिएक्शन जो है बिल्कुल भी नहीं आ रहा वैसा, तो ऑप्शन ए तो नहीं होगा। ऑप्शन बी ट्राई कर लो, x माइनस टू वाई कर लो, ठीक है। तो x माइनस टू वाई अगर मैं करूंगा तो x माइनस टू वाई आप देखो टू सी ओ टू है, माइनस करूंगा टू वाई, मतलब टू सी ओ टू वाला कट ही जाएगा, ये पूरा यहाँ पर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। Two C O two minus two C O two cut जाएगा, गिव्स यहाँ पर आएगा टू सी ओ, ठीक है, फिर ये आएगा माइनस टू सी, समझ रहे हो, माइनस टू सी, और फिर ये आएगा O T, sorry O two minus two O two, मतलब कि माइनस ओ टू, ठीक है, ये इस तरीके से आ जाएगा। अब मैं इसको टू से डिवाइड अगर करूंगा, बाई टू बाई टू करूंगा, तो ये मेरा क्या आ जाएगा, zero equal to C O minus C minus half O two, ठीक है। अब आप देख लो आपका मैच कर रहा है ये, सी ओ एक तरफ रख दो और minus C minus O two by two को दूसरी तरफ ले जाओ, तो आपका ये आ जाएगा C O plus O two by two gives C O, ठीक है, C plus O two by two gives C O, देखो C plus O two by two gives C O. तो आप क्या ऑप्शन से ही चेक कर लिए, ठीक है ना। अगर आपकी केमिस्ट्री उतनी स्ट्रांग नहीं है, आप यहाँ से भी कर सकते थे। आप अगर, आ, आप अगर आ, यहाँ पे आप देखो कि आ, इसी में आप देखते कि भाई इसको मैं हाफ करूं क्या करूं, फिर मैं प्लस माइनस क्या करूं, तो भी हो जाता। बट अगर आपको वो चीज़ नहीं क्लिक कर रहा है तब क्या जुगाड़ है, ये मैंने आपको समझाया, ठीक है। जनरली तो आपको क्वेश्चन से आंसर निकालना होता है, बट अगर आपके उसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप उसी में से आप अगर फाइंड आउट कर सको तो आपका क्या है, गारंटी से आंसर आ जाएगा। अगर आपको नहीं आता है तो भी। तो मैंने कुछ नहीं किया, माइनस एक्स माइनस वाई दिया था, मैंने उल्टा करके एक्स वाई लिख दिया। अब एक एक ऑप्शन में पकड़ के बैठ गया, तो मैंने x plus two y by two किया तो x plus two y by two कुछ अजीब सा ही आया। फिर मैंने क्या किया, x minus two y by two किया तो एक्स माइनस टू वाई मैंने देखा ये टर्म तो लेफ्ट हैंड साइड में जीरो हो रहा है और यहाँ पे इस तरीके से आ रहा है, माइनस वाले को इस तरफ लेके जाऊंगा तो मेरा रिएक्शन पूरा पूरा बन जाएगा। इसका मतलब आंसर क्या है, x minus two y by two is the answer. Clear हो गया आपको। लास्ट क्वेश्चन देखो, लास्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, हमको बोल रहा है <coughs> कि नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स जो ट्रू हो वो आपको यहाँ पर बताना है। अब आप ध्यान से देखो, ऑब्जर्व करो, स्टेटमेंट्स क्या क्या दिए हुए, इसमें भी तुक्का मारना है। अगर आपको नॉलेज है करो, नहीं है तुक्का मारो। बोल रहा है reaction is spontaneous at A and B, पहला ऑप्शन रिएक्शन जो है वो स्पॉन्टेनियस है ए और बी में, और लास्ट ऑप्शन देखो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है ए और बी में। इसका मतलब ए और डी में से कोई एक होने के चांसेस है या फिर दोनों ही नहीं होगा, दोनों एक साथ नहीं हो सकता। स्पॉन्टेनियस भी नॉन स्पॉन्टेनियस दोनों एक साथ नहीं होगा, या तो ए होगा या तो डी होगा या तो दोनों ही नहीं होगा, समझ रहे हो, एक बात की बात बता रहा हूं मैं। अच्छा ऑप्शन बी देखो, reaction is at equilibrium at B and non spontaneous at C, और सी में बोल रहा है reaction is spontaneous at A and non spontaneous at C, ठीक है। तो अब इसके क्या पॉसिबिलिटीज है, मैथमेटिकली एक भी स्टेटमेंट करेक्ट ना हो, एक ही करेक्ट हो, दो करेक्ट हो, तीन करेक्ट हो, चार करेक्ट, ये तो मैथमेटिकली हुआ। अब हमने फील करके ये देख लिया कि चार के चार तो सही हो नहीं सकते क्योंकि ए और डी में से कोई एक ही आएगा, तो ये तो कट गया। अच्छा चारों ही गलत हो, इसके भी चांसेस बहुत कम है। चार में से सिर्फ एक ही सही हो, इसके भी चांसेस बहुत कम है क्योंकि हमने लॉजिक अभी पीछे डिस्कस किया कि फिफ्टी परसेंट के आसपास होता है। तो दो या फिर तीन में से आपको यहाँ पर तुक्का लगाना है। क्या आपको बात समझ में आ रही है? चार स्टेटमेंट है, एक तो हमने देख ही लिया कि दो एक साथ नहीं हो सकते, तो तीन या दो, एक के चांसेस बहुत कम है, जीरो के चांसेस तो बहुत ही ज्यादा कम है। तो तुक्का लगाओ आप टू और थ्री के अंदर में। क्लियर है? मैं आपको यार इन चारों क्वेश्चंस का जो करेक्ट आंसर किया है वो बता देता हूँ, बाकी आप लोग सॉल्व करके अपने एंड से चेक कर लेना यार। आ, इसका आंसर हमारे पास में थ्री दिया हुआ है, आप चेक कर लेना। इसका हमारे पास में आंसर जो है वो फोर दिया हुआ है, आप चेक कर लेना चाहो तो, ठीक है। और देखो हमारे गेस के काफी करीब है, दो तीन में गेस मारना था थ्री है, थ्री फोर फाइव में गेस मारना था फोर है, ठीक है। यहाँ पर हमने ऑप्शन से ही जो है आंसर निकाल लिया, तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से हमारा ये आंसर जो है सही आ गया। B is the correct answer. अगर कभी आपको ना समझ में आए क्वेश्चन से कैसे आपको निकालना है, तो आप क्या करो, ऑप्शंस को ही पुट कर करके देख लो कि हमारा जो भी हमको निकालना था रिएक्शन उसका कौन सा आ रहा है, राइट। <coughs> आप अगर बाकी देखने जाओगे, जैसे टू वाई माइनस एक्स देखोगे तो टू वाई माइनस एक्स अगर आप देखते हो ना, तो उस केस में क्या होगा, टू वाई माइनस एक्स क्या होगा, टू वाई तो ये हो जाएगा, माइनस करोगे एक्स के साथ में तो एल एच एस तो जीरो हो जाएगा। यहाँ पर आपका आ जाएगा Two C two C minus two C O plus O two इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। तो ये ये आपका रिएक्शन इसके बराबर नहीं है, इसमें अपने को बाई टू चाहिए था, ठीक है, और साइन वाइन का भी गड़बड़ है, ठीक है। यहाँ पर भी आप देख लो, इसको भी करके देख लो, two x minus y by two आप करके देख लो, आपका ऑप्शन भी यहाँ पर करेक्ट आ रहा है। तो ऑप्शन से हमने यहाँ पर आंसर निकाल लिया तुक्के से। और यहाँ पर आप देखो कि भैया इसका आंसर जो है हमारे पास में टू दिया हुआ है, टू स्टेटमेंट्स यहाँ पर करेक्ट है, इसको भी आप लोग अपने एंड से चेक कर लेना। तो यहाँ पर हमने टू और थ्री में से तुक्का मारना था। तो किस तरीके से आपको तुक्का मारना है न्यूमेरिकल टाइप में, किस तरीके से आपको गेस करना है, किस तरीके से आपको जुगाड़ से जो है क्वेश्चन सॉल्व करना है, ये सारी चीजें मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ। चैनल को यार आप लोग सब्सक्राइब करके रखो, बैक टू बैक वीडियोस आएगी। ये हमारे पास में था एपिसोड नंबर 811, 812 अगला एपिसोड आप लोगों के लिए आएगा, जिसमें मैं और दूसरे चैप्टर के केमिकल काइनेटिक्स वगैरह के क्वेश्चन लेकर के आपको जो है ट्रिक्स, tukka tricks दिखाऊंगा। चलो बाकी तो बस यही बात है। तो यार आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा, आपने इस tricks and cheat code से वीडियो से कुछ सीखा होगा। अगर आपको ये ट्रिक्स पसंद आई, वीडियो पसंद आई, इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर करना मत भूलना अपने बाकी सारे फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी इस प्लेटफॉर्म पर मजा उठा सके। बाकी तो बस बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ में जुड़ने के लिए, बने रहिए यार।